नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग मिशन ASSISTANT PROFESSOR exam 2021, जिसका एग्जाम जो है फिलहाल शुरू हो चुका है, लेकिन इतिहास सब्जेक्ट का एग्जाम है 13 नवंबर 2021 को और Practice set ये 12 है और इससे पहले 11 Practice set अपलोड हो चुके हैं। और प्लस इतिहास के जो पिछले वर्ष उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग का एग्जाम किया गया था ASSISTANT PROFESSOR HISTORY का, उसका भी पेपर अपलोड है। तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT के नाम से, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो वहाँ से आप पिछले इसके 11 पार्ट देख सकते हैं, प्लस उस वीडियो को भी देख सकते हैं जो पिछले साल आया हुआ था। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है इसमें देखिए, निम्नलिखित में से कौन उत्तराधिकार के युद्ध में औरंगजेब द्वारा पराजित हो जाने पर दारा शिकोह के सार्वजनिक रूप से अपमानित किए जाने का प्रत्यक्षदर्शी था? ऑप्शन देखिए दिया है विलियम हॉकिंस, टेरी या फ्रैंकाय वर्नियर या मनुची। इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, फ्रैंकाय बर्नियर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C Bernier, Francois Bernier. Question number 2 है, पश्चिम भारत में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? पश्चिम भारत पूछ रहा है इसमें, तो पश्चिम भारत में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? दिया है captain Hawkins, Thomas Stephens, John Midenhall या रैल्फ फिच। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, जॉन मिडेन हॉल। तो जॉन मिडेन हॉल जो है पश्चिम भारत यहाँ पूछ रहा है, तो जॉन मिडल हॉल ने जो है गुजरात में, जो गुजरात पश्चिम भारत में पड़ता है, गुजरात में जो है व्यापार करने के लिए अकबर से फरमान प्राप्त करने की कोशिश की थी, जिसका नाम था जॉन मिडेन हॉल। तो यहाँ पर दिया है पश्चिम भारत में आने वाला, तो पश्चिम यानी गुजरात में आने वाला, तो कौन था पहला अंग्रेज? तो वो था जॉन मिडेन हॉल, जो अकबर के समय में आया था ये। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, भूमि पैमाइश के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया था? भूमि पैमाइश के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया था? तो भूमि पैमाइश पूछ रहा है, इसमें दिया है बांस की जरीब का प्रयोग किया था, या बांस की जरीब या लोहे के छल्लों से जुड़ी होती थी, या सन की रस्सी की बनी जरीब का, या सिकंदर लोदी द्वारा प्रयुक्त किया गया गज या यार्ड का। इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी, बांस की जरीब जो लोहे के छल्लों से जुड़ी होती थी उसका प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर चार है, अंग्रेजों ने बंबई की किलेबंदी करने की अनुमति मुगल सम्राट से किस आधार पर मांगी थी? तो किस आधार पर मांगी थी? ऑप्शन दिया है कानून व्यवस्था खराब हो रही थी, या पुर्तगाली समुद्री डाकुओं का खतरा था, वे अपना व्यापार बढ़ाना चाहते थे, या उभरती मराठा शक्ति का सामना करने के लिए। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, उभरती मराठा शक्ति का सामना करने के लिए। क्वेश्चन नंबर पांच है, विलियम हॉकिंस जहांगीर के आगरा दरबार में उपस्थित हुआ और उसने जहांगीर से वार्तालाप किया। तो ये पूछ रहा है किस भाषा में वार्तालाप किया था जो आगरा के दरबार में उपस्थित हुआ था विलियम हॉकिंस। तो ऑप्शन देखिए दिया है, अंग्रेजी में बात किया था, या उर्दू में, या तुर्की में, या फारसी में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें तुर्की में। तुर्की में यानी हॉकिंस एक व्यापारी था और ईस्ट इंडिया कंपनी का कर्मचारी भी था ये। और जहांगीर के दरबार यानी आगरा दरबार लगा था कब? 1608 ईस्वी में जो है उपस्थित हुआ था और जहांगीर से उसने तुर्की भाषा में बात किया था। तो जहांगीर से उसने जो है विलियम हॉकिंस ने तुर्की भाषा में वार्तालाप किया था और जहांगीर इससे काफी प्रभावित हुआ था। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, कथन और कारण से है। दिया है अपने बंदरगाहों और नगरों की शत्रु के आक्रमण से रक्षा की दृष्टि से शिवाजी ने नौसेना तैयार की। कारण है उसके प्रमुख शत्रु थे आदिल शाही राज्य और मुगल। उपरोक्त दो वक्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? तो इसमें देखिए ए और आर तो दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है, इसलिए इसका राइट आंसर बी होगा। ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है। क्वेश्चन नंबर सात है, शिवाजी के राज्याभिषेक की अध्यक्षता किसने की? तो शिवाजी के राज्याभिषेक की अध्यक्षता किसने की थी? दिया है दादा कोंडदेव, समर्थ गुरु रामदास, या गंगा भट्ट, या जीजा बाई। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी, गंगा भट्ट। तो 1674 में शिवाजी का राज्याभिषेक किया गया था कहाँ पर? रायगढ़ में। और राज्याभिषेक में जो है ये बनारस के पंडित थे, ब्राह्मण पंडित, जिसका नाम था गंगा भट्ट, जो है राज्याभिषेक कराए थे ये, और उन्हें उच्च कुल या क्षत्रिय कुल का राजा घोषित किए थे गंगा भट्ट।
क्वेश्चन नंबर आठ है, शिवाजी के शासन में पैदल सेना का अधिकारी सर नौबत नायकत्व तो करता था। सर नौबत यानी कितने सिपाहियों का नायक या नायक होता था, ये पूछा जा रहा है इसमें। दिया है दस सिपाहियों का, पचास सिपाहियों का, एक हजार सिपाहियों का या सात हजार सिपाहियों का। इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी, एक हजार सिपाहियों का। क्वेश्चन नंबर नौ है, भारत पर नादिर शाह का आक्रमण कब हुआ था? तो भारत पर नादिर शाह का आक्रमण कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। राइट इसका आंसर हो जाएगा बी, सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। उस समय भारत के जो शासक थे मोहम्मद शाह, नसरुद्दीन मोहम्मद शाह इसका नाम था, और मोहम्मद शाह के समय नास-, नादिर शाह ने जो है भारत पर आक्रमण किया था। कब? यहाँ पर सत्रह सौ उनतालीस में अगर डेट पूछेगा तो तेरह फरवरी, तेरह फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को नादिर शाह ने मोहम्मद शाह के समय आक्रमण किया था भारत पर और विजयी भी हुआ था इसमें, इस युद्ध में। और यहाँ से जो है मयूर सिंहासन और कोहिनूर हीरा अपने साथ ले गया था नादिर शाह। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, दस नंबर क्वेश्चन देखिएगा। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए भारत में यूरोपियों के आगमन का सही क्रम इसमें निर्धारित करना है। सामान्य क्वेश्चन है लेकिन फिर भी कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए इसको प्रैक्टिस के लिए डाले हैं। तो सबसे पहले इसमें कौन आया था? सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, दो नंबर। और पुर्तगाली के बाद कौन आए थे इसमें? तो आए थे डच, दो तीन। इसके बाद डच के बाद कौन आए थे? अंग्रेज, एक नंबर। और लास्ट में फ्रांसीसी, यानी दो तीन एक चार। तो दो तीन एक चार इसका राइट आंसर आपका बी सही सुमेलित है, ये बी सही क्रम है इसका। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का आरंभिक नाम था। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का आरंभिक नाम क्या था? दिया है East India Company, British private trading company या governor and company of merchant of London trading into East Indies, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर पूछा है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रारंभिक नाम क्या था? तो प्रारंभिक नाम इसका राइट आंसर देखिए सी होगा, governor and company of merchant of London trading into East Indies, ये पूरा नाम था। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, किस उत्तरवर्ती मुगल बादशाह का उपनाम शाहे बेखबर था? दिया है इसमें बहादुर शाह प्रथम, फर्रुखसियर, अहमद शाह या मोहम्मद शाह रंगीला। इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए, बहादुर शाह प्रथम।
क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, हिमालय की तराई में रुहेलखंड राज्य की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? तो स्थापना का श्रेय किसको जाता है? दिया है जमान शाह या खड़क सिंह या अली मोहम्मद खां या दोस्त मोहम्मद खां। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें अली मोहम्मद खां। क्वेश्चन नंबर चौदह है, नियंत्रण मंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो नियंत्रण मंडल पूछ रहा है इसमें, तो इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दिया ऑप्शन पिट्स के भारत अधिनियम द्वारा, रेगुलेटिंग अधिनियम द्वारा या 1833 के अधिनियम द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, पिट्स के भारत अधिनियम द्वारा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का अंत किस संधि से हुआ था? तो किस संधि से हुआ था ये पूछ रहा है इसमें, पुरंदर की संधि से हुआ था या बड़ा गांव की संधि से या सालबाई की संधि से या तालेगांव की संधि से? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, सालबाई की संधि से। तो सालबाई की संधि जो है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि से अंत हुआ था? तो सालबाई की संधि। और सालबाई की संधि कब हुआ था? सत्रह सौ बयासी में। किसके बीच हुआ था अगर ये पूछता है तो मजदी सिंधिया और अंग्रेज प्रतिनिधि थे जिसका नाम था एडरसन, इनके साथ जो है सत्रह सौ बयासी में सालबाई की संधि हुई थी। सालबाई एक गांव का नाम है, वहीं पर एक संधि भी थी और इस संधि में जो है सत्रह सूत्रीय संधि से संपन्न हुआ था ये। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिएगा, सत्रह सौ अस्सी में मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को अंधा किए जाने के लिए कौन उत्तरदायी था? तो अंधा करने के लिए कौन उत्तरदायी था ये पूछा जा रहा है इसमें। ऑप्शन दिया है इसमें नजीमुद्दौला, मुनरो, मस्जिद सिंधिया या गुलाम कादिर रुहेला। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें गुलाम कादिर रुहेला। तो सत्रह सौ अस्सी में की घटना ये, तो सत्रह सौ अस्सी में रुहेला सरदार था जिसका नाम था गुलाम कादिर ने मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के शाही महल को लूटा और उसकी आंखें निकाल ली थी और सिंहासन पर आसीन कराया था बिदार बख्श को। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिएगा, किसने यह विचार व्यक्त किया कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? दादा भाई नौरोजी, आर सी दत्त, कार्ल मार्क्स या एडम स्मिथ। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, कार्ल मार्क्स ने। क्वेश्चन नंबर अठारह है, किस अधिनियम द्वारा बंगाल का गवर्नर जनरल भारत के गवर्नर जनरल के नाम से जाना जाने लगा? तो इसमें ऑप्शन देखिए दिया है अठारह सौ तैंतीस के अधिनियम के द्वारा या रेगुलेटिंग अधिनियम के द्वारा या पिट्स का भारत अधिनियम या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, अठारह सौ तैंतीस के अधिनियम के द्वारा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, रणजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? तो रणजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने प्रदान की थी? दिया है अंग्रेजों ने, जमा, जमान शाह ने या नादिर शाह ने या अहमद शाह अब्दाली ने। इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, जमान शाह ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से किस भारतीय उद्योग की ब्रिटिश शासन के अंतर्गत सर्वाधिक क्षति हुई थी? तो सर्वाधिक क्षति हुई थी ये पूछा जा रहा है इसमें। तो ऑप्शन दिया है नमक, मुद्रण, सूती वस्त्र या रेशमी एवं ऊनी वस्त्र। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें सूती वस्त्र। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसे अंग्रेजों के समय कामधेनु समझा जाता था? तो कामधेनु समझा जाता था, दिया है बंगाल, अवध, मैसूर, हैदराबाद। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बंगाल। बंगाल को कामधेनु समझाता था। हाँ, यहीं पर पूछता है इसी टाइप से एक क्वेश्चन, दुधारू गाय अगर पूछेगा तो वो अवध था, लेकिन यहाँ पर जो है कामधेनु शब्द लगाया है तो इसका राइट आंसर ये होगा बंगाल, क्योंकि कंपनी के जो डायरेक्टर थे उनका मानना था कि उनके हाथ में जो है कामधेनु गाय लग गई है और यह बंगाल की दौलत कभी खत्म नहीं होगी। यह आज्ञा भी जारी किया गया था कि बम्बई और मद्रास प्रेसिडेंसी को भी बंगाल खर्च उठाएं और अपने राजस्व से कंपनी के भारत में होने वाले पूरे निर्यात का माल भी खरीदें। तो इसमें बंगाल हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 22 देखिएगा, अवध की स्थिति पर गैर सरकारी रपट यानी रिपोर्ट कौन सी थी? दिया आउटरम की रिपोर्ट, स्लीमैन की रिपोर्ट या बिशप हेबर की रिपोर्ट या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, बिशप हेबर की रिपोर्ट। क्वेश्चन नंबर 23 देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन भारत पर ब्रिटिश शासन के आर्थिक प्रभाव में से नहीं था? तो आर्थिक प्रभाव में से नहीं था, तो इसका राइट आंसर देखिए होगा डी। इसमें इसने भारत की प्रति व्यक्ति आय में प्राप्त वृद्धि की, ये इसमें नहीं था। क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, तीरथ सिंह किसके नेता थे? दिया है मुंडा, कोल, संथाल या खासी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, खासी। तो खासी एक विद्रोह हुआ था अठारह सौ उनतीस में, खासी विद्रोह, और इसके नेता का नाम था तीरथ सिंह। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, नील दर्पण के लेखक थे। तो नील दर्पण के लेखक कौन थे? शरद चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर या दीनबंधु मित्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसमें दीनबंधु मित्र। तो बंगाल में ये विद्रोह हुआ था, नील विद्रोह, कब? अठारह सौ उनसठ में, कहीं कहीं साठ भी देता है। तो अठारह सौ उनसठ साठ में जो है बंगाल में एक नील विद्रोह हुआ था, शोषण के खिलाफ किसानों से सीधी लड़ाई थी ये। और इसका मूल कारण यह था कि नील उत्पादक द्वारा किसानों की नील खेती करने के लिए मजबूर करते थे। कौन? कंपनी वाले।
जबकि किसान चाहते थे कि यहाँ पर जो है चावल की खेती किया जाए। तो इसी समस्या को लेकर जो है दीनबंधु मित्र हैं और उन्होंने जो है नील दर्पण नामक एक नाटक है, नाटक लिखा है और इसमें किसानों की जो दयनीय स्थिति है या उनके विरुद्ध जो शोषण है, उनके तरीकों को चित्रित किया है इस पुस्तक में नील दर्पण में। तो ये तो हो गया वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।